नमस्कार दोस्तों, मार्केट एट 11 में आप सभी लोगों का स्वागत है। चलिए देखते हैं मार्केट कैसा बिहेव कर सकता है सेकंड हाफ में। अगर हम करंटली निफ्टी बैंक निफ्टी की बात करें तो निफ्टी आपका ट्रेड कर रहा है अराउंड सत्रह हज़ार छः सौ पचास के करीब, चालीस के करीब, और बैंक निफ्टी आपका ट्रेड कर रहा है बयालीस हज़ार चार सौ। तो यहाँ पे एक ट्रेड बन रहा है, उस ट्रेड को मैं आपको यहाँ पे बताने की कोशिश कर रहा हूँ, तो उसको थोड़ा सा ध्यान से समझने की कोशिश करिएगा। अगर हम करंटली ऑप्शन चेन डाटा को देखें तो यहाँ पे हमें ऑप्शन चेन डाटा में क्या देखने को मिल रहा है, सत्रह सात सौ की कॉल पे एक करोड़ अस्सी लाख का ओपन इंटरेस्ट खड़ा हुआ है और पुट पे कितना है, एक करोड़ का ओपन इंटरेस्ट दिख रहा है। इसका मतलब क्या है कि मार्केट सत्रह सात सौ को बहुत ज़्यादा अहमियत दे रहा है। सत्रह छः सौ की कॉल पे सेवेंटी फोर लाख का ओपन इंटरेस्ट है, पुट पे कितना है, नाइन्टी फोर लाख का ओपन इंटरेस्ट यहाँ पे दिख रहा है। अब यहाँ पे एक चीज़ समझिएगा, यहाँ पे देखो निफ्टी आपका नीचे की तरफ जा रहा है, बैंक निफ्टी आपका ऊपर की तरफ जा रहा है। तो आपको करना क्या है कि आपको यहाँ पे अगर बैंक निफ्टी आपको अगर हाई ब्रेक करता है तो आप इसको एक बार शॉर्ट कर सकते हो। सेम हमारा जो सेटअप है कि अगर डे हाई ब्रेक होता है तो हम वहाँ पे शॉर्ट करेंगे। स्टॉप लॉस हमारा फोर्टी टू सिक्स हंड्रेड का होगा, ये चीज़ क्लियरली समझ लीजिए। या फिर फोर्टी टू फाइव हंड्रेड के ऊपर ये सस्टेन करने लगता है तो अभी हमारा स्टॉप लॉस है, बट हम इसको यहाँ पे ये हाई टूटेगा तो हम इसको एक बार सेल करेंगे और डे लो का हमारा टारगेट होगा। ठीक है, इतना क्लियरली समझ में आ गया आपको। है? निफ्टी के अंदर आपको निफ्टी को शॉर्ट नहीं करना है क्योंकि निफ्टी अपने डे हाई से बहुत दूर है। अगर ये डे हाई को ब्रेक करने जाएगा तो बैंक निफ्टी फिर आपका फोर्टी टू सिक्स हंड्रेड को भी क्रॉस कर देगा। तो निफ्टी पे प्रेशर है, आप बैंक निफ्टी अगर डे हाई ब्रेक करता है तो आप इसको शॉर्ट कर सकते हो। डे लो का आपका टारगेट होगा यानी फोर्टी टू थ्री हंड्रेड का टारगेट होगा और नीचे सस्टेन करता है तो फोर्टी टू टू हंड्रेड तक का भी यहाँ पे टारगेट देखने को मिल सकता है। ये चीज़ क्लियरली समझ लीजिएगा। ठीक है, डाउ फ्यूचर की बात कर लेते हैं यहाँ पे। तो इंडेसिस फ्यूचर्स में आपको यहाँ पे दिख रहा है कि 100 पॉइंट डाउ फ्यूचर नेगेटिव है और नैस्डैक भी 43 पॉइंट नेगेटिव है। तो आपके पास एक ही ट्रेड है, अगर ये हाई ब्रेक करता है तो आप इसको सेल करिएगा, अगर ये हाई ब्रेक नहीं करता है और वैसे ही नीचे आ जाता है तो फिर आपके पास शायद ना अपॉर्चुनिटी मिले। बट अगर ये हाई ब्रेक करता है फोर्टी टू फोर सेवेंटी तक ये जाता है तो फिर डेफिनेटली आपके पास एक सेल का मतलब डे लो के टारगेट के लिए आपको एक ट्रेड मिल सकता है। ठीक है, निफ्टी ऑलरेडी गिर रहा है तो जाहिर सी बात है सत्रह हज़ार छः सौ के आसपास तक भी ये जा सकता है, इतना आप क्लियरली ध्यान में रखिएगा। तो इस पर आप थोड़ा सा फोकस कर सकते हो। ठीक है, तो आई होप दोस्तों ये पर्टिकुलर डाटा आपको समझ में आ गया होगा। दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही है। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आता है तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को जो सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि मैं सुधीर लेके आता रहूँगा हर दिन आपके लिए नए नए वीडियो। इसी के साथ शुक्रिया दोस्तों, जय हिंद।